नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel Jsd nursing academy में। दोस्तों, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना ताकि इसी तरह आपको न्यू वैकेंसीज की अपडेट मिलती रहे। तो दोस्तों, बात करते हैं वैकेंसी की, जो कि रहने वाली है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की, सीएचओ की, सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी, जो कि रहने वाली है मध्य प्रदेश में। National Health Mission, Department of Health Family Welfare, Government of Madhya Pradesh, opportunity for nursing and Ayurvedic professionals, requirement of community health officer, जिसके लिए तीन हज़ार पाँच सौ सत्तर पद है। तो दोस्तों, सी एच ओ की एक नई वैकेंसी और आ गई है, जिसमें जो कि मध्य प्रदेश से रहने वाली है और आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो बात करते हैं फॉर्म कब से स्टार्ट हो रहे, फॉर्म फिलअप होने तो फरवरी दो फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं, जो कि लास्ट डेट रहने वाली है सत्रह फरवरी दो हज़ार बीस तक। बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, तो इसमें for six month certificate in community health training, जिनके पास C C S C C H का सर्टिफिकेट नहीं है, जो कि B S C nursing, post B S C nursing, G N M और बी एम एस वाले आवेदन कर सकते हैं। जिनके पास नहीं है वो भी आवेदन कर सकते हैं, और जिनके पास है फॉर डायरेक्ट Recruitment, जो कि सीधी भर्ती में जिनके पास सी सी एच का सर्टिफिकेट है, जो कि B S C, post B S C और में इनके पास डायरेक्ट Recruitment के लिए सी सी एच का सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। यहाँ की सी सी एच का सर्टिफिकेट है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, और सी सी एच का सर्टिफिकेट नहीं है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। सी सी एच के लिए यहाँ पर टोटल सीट सोलह सौ अस्सी है और डायरेक्ट Recruitment के लिए अठारह सौ नब्बे है, टोटल पैंतीस सौ सत्तर है, जिसमें सी सी एच नहीं है उनके लिए सोलह सौ अस्सी है। डायरेक्ट Recruitment के लिए यहाँ पर अठारह सौ नब्बे पोस्ट है। और इसमें पोस्ट बीएससी बीएससी के फाइनल स्टूडेंट भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो 21 से 40 साल होना अनिवार्य है, जो कि एक दो दो हज़ार इक्कीस तक। सैलरी की बात करते हैं दोस्तों इसमें तो पच्चीस हज़ार रुपये, पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ रहने वाली है। पंद्रह हज़ार रुपये इंटेंसिव अलग से दिए जाएंगे और एस बॉन्ड पेपर ऑफ दो लाख रुपए का बॉन्ड है, जिसमें कि पाँच सौ रुपये का स्टाम्प होना अनिवार्य है।
और दोस्तों कुछ इसके इम्पोर्टेंट पॉइंट की बात कर लेते हैं, जो कि इसमें सीटें आपको बता दी गई है। Certificate course in community health में प्रवेश हेतु भारतीय उपचर्या परिषद नई दिल्ली अथवा मध्य प्रदेश उपचर्या परिषद एमपी नर्सिंग काउंसिल से मान्यता प्राप्त नर्सिंग संस्थानों BSc nursing post BSc GNM उत्तीर्ण उम्मीदवारों जो मध्य प्रदेश नर्सेज रजिस्ट्रेशन काउंसिल में पंजीकृत हो, अन्य राज्यों में BSc nursing post BSc GNM उत्तीर्ण उम्मीदवारों को मध्य प्रदेश नर्सेज रजिस्ट्रेशन काउंसिलिंग में पंजीकृत करने के लिए प्रशिक्षण में प्रवेश तिथि के बाद एक माह का समय दिया जाएगा। यदि एक माह बाद समाप्त होने के पूर्व उम्मीदवार द्वारा पंजीयन कराए जाने हेतु आवश्यक कार्यवाही एवं तत्संबंधी प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं किया तो उनको प्रवेश निरस्त कर दिया जाएगा। यानी कि दोस्तों आपको उसके बाद एमपी एमपी में रजिस्ट्रेशन कन्वर्ट कराना होगा और नहीं करवाने पर आपका प्रवेश निरस्त कर दिया जाएगा। भारतीय चिकित्सा केंद्रीय परिषद नई दिल्ली से मान्यता प्राप्त संस्थानों अथवा भारतीय विश्वविद्यालयों या संबद्ध महाविद्यालयों से बीएमएस उत्तीर्ण उम्मीदवारों जो मध्य प्रदेश आयुर्वेदिक यूनानी चिकित्सा प्रणाली एवं प्राकृतिक चिकित्सा बोर्ड में पंजीकृत हो बीएमएस उत्तीर्ण उम्मीदवारों को आवेदन के साथ इंटर्नशिप पूर्ण करने का प्रमाण पत्र अपलोड कराना होगा, अन्यथा आवेदन निरस्त कर दिया जाएगा। जो कि दोस्त तो दोस्तों ये पूरी जानकारी हमने यहाँ पर कवर की है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि इसी तरह आपको न्यू वैकेंसी की अपडेट मिलती रहे। धन्यवाद।